Babysee Duniya में आज देखिए छत्तीसगढ़ में धर्मांतरण और सांप्रदायिकता का गर्माता मुद्दा।
इंतकाल हो गए उन लोग को फेंक दिया है कोर्राय में मार कर।
छत्तीसगढ़ में आगामी विधानसभा चुनाव से पहले गर्मा रहा है हिंदुत्व का मुद्दा। राज्य में बढ़ रही है हिंदू मुसलमान की खाई। ईसाई भी महसूस कर रहे हैं खुद को सुरक्षित। हिंदुत्व के मुद्दे पर राज्य में कांग्रेस भी नहीं है बीजेपी से पीछे। दिखाएंगे खास रिपोर्ट। स्वागत है आपका BBC Duniya में। मैं हूं Sarika सिंह। छत्तीसगढ़ पर होगी कवर स्टोरी, लेकिन पहले हेडलाइंस। यूक्रेन में निप्रो नदी पर बने बांध को बम से उड़ाए जाने के बाद नोवा काखोवा शहर में बाढ़ की खबर। यूक्रेन का आरोप, रूस ने किया बांध पर हमला। यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा, 80 शहरों पर खतरा। बालासोर ट्रेन हादसे में मरने वालों की संख्या हुई 288। ओडिशा के दौरे पर गई पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा, छिपाई जा रही है मृतकों की सही संख्या। हादसे के बाद वो कौन थे जो बने थे पीड़ितों के मददगार, दिखाएंगे घटनास्थल से खास रिपोर्ट। अमेरिका और चीन के रिश्तों में जमी बर्फ पिघलाने की कोशिश। चीन यात्रा पर गए अमेरिका के सहायक विदेश मंत्री। चीन के विदेश मंत्रालय ने कहा, हुई साफ और सार्थक बातचीत। ईरान में बनाई गई स्वदेशी हाइपरसोनिक मिसाइल। ईरान के मुताबिक ध्वनि की रफ्तार से 5 गुना ज्यादा रफ्तार से उड़ सकती है फतेह मिसाइल। नहीं किया जा सकता इंटरसेप्ट। अफगानिस्तान के बदख्शां प्रांत में हुआ कार विस्फोट। मारे गए वहां के डिप्टी गवर्नर और उनका ड्राइवर, साथ ही 6 लोग भी घायल हुए। अब तक किसी ने नहीं ली है जिम्मेदारी। हाल के कुछ हमलों की इस्लामिक स्टेट ने ली थी जिम्मेदारी। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज BBC Duniya में। साल 2024 में लोकसभा चुनाव होने से पहले भारत के कई राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। इस साल कर्नाटक में चुनाव हुए, साल के अंत में राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में चुनाव होने वाले हैं। चुनाव होने से पहले छत्तीसगढ़ में सांप्रदायिक घटनाएं लगातार बढ़ती जा रही हैं, जिसकी चपेट में आदिवासी बहुल इलाका बस्तर भी है। राज्य के लोग इसका क्या खामियाजा भुगत रहे हैं और राजनीतिक पार्टियों का इसे लेकर क्या रुख है, इन सब पहलुओं के बाद आज कवर स्टोरी में। छत्तीसगढ़ में नवंबर में विधानसभा चुनाव है। राज्य में बीजेपी राष्ट्रवाद और हिंदू लड़कियों की मुसलमान लड़कों से कथित जबरन शादी के मामलों पर आक्रामक रुख अपना रही है। बस्तर जैसे आदिवासी बहुल इलाकों में धर्मांतरण का मुद्दा भी उठाया जा रहा है, लेकिन सत्तारूढ़ कांग्रेस पार्टी भी हिंदुत्व के मुद्दे पर बीजेपी से कहीं पीछे नहीं है। महीने भर पहले ही बेमेतरा जिले में हुई सांप्रदायिक हिंसा में हिंदू लड़के की हत्या के बाद जहां कांग्रेस की भूपेश बघेल सरकार ने 10 लाख रुपए का मुआवजा और एक सरकारी नौकरी देने का ऐलान किया, वहीं दो मुसलमानों की मौत पर सरकार ने चुप्पी साध रखी है। देखिए बीबीसी संवाददाता फैसल मोहम्मद अली की ये रिपोर्ट।
सांप्रदायिक हिंसा में दो दिनों में एक ही गाँव में तीन मौतें। बीरनपुर में उस दिन साहू समाज की बैठक थी, दो स्कूली बच्चों की मारपीट को लेकर।
गाँव में इकट्ठा हुए हमारे हिंदू समाज के, भाई आज तो छोटे बच्चे को मार रहा, कल चल के तो दिन दाड़े कहीं भी ये लोग मारेंगे। तो हम हमारी बैठक चालू था, तो में ये लोग डंडा लाठी औजार लेके हमला ही बोल दिए वो लोग।
शकीला घटना के दिन शौहर ईदुल मोहम्मद के साथ खेतों में काम करने गई थी।
तो डर के कारण जमनिया हम लोग को सबको छोड़ने के लिए गए थे इनके अब्बू। रात रुके वहीं, फिर रात रुकने के बाद में फिर वो बोले तुम लोग जाओ गंडई और मैं जाऊंगा बकरी लाने। अब्बू और वो बकरी लाने चले गए। थोड़ा देर बाद ना फिर फोन आया वहाँ से, चलो तुम लोग को मुंह दिखाने के लिए बुला रहे हैं करके। चार बजे पर इंतकाल हो गए, उन लोग को फेंक दिया है कोर्राय में मारकर।
अध्यक्ष अरुण साव के साथ धरने पर बीजेपी कार्यकर्ता। अरुण साव ने 10 अप्रैल को विश्व हिंदू परिषद के छत्तीसगढ़ बंद के बीच बीरनपुर जाने का प्रयास भी किया। छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह बाद में साहू परिवार से मिलने पहुंचे।
तुष्टीकरण की राजनीति का इससे ज्यादा बड़ा उदाहरण हिंदुस्तान की राजनीति में नहीं मिलेगा।
फरवरी में हिंदू युवतियों से कथित जबरिया विवाह को लेकर गांव में धर्म सभा का आयोजन हुआ था। मुसलमानों से किसी तरह की लेन देन न रखने का निर्णय भी गांव में लिया गया था। हिंदू युवतियों और मुस्लिम युवकों के कथित प्रेम संबंध बीजेपी के कार्यकर्ताओं के लिए सबसे अहम राजनीतिक मुद्दा रहा है। छत्तीसगढ़ विधानसभा में बीजेपी की जो 14 सीटें हैं वो इसी क्षेत्र के दर्जन भर जिलों से आती हैं, जिन्हें मैदानी क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भुवनेश्वर साहू की हत्या के तीसरे दिन परिवार को 10 लाख रुपए और सरकारी नौकरी देने का ऐलान कर दिया। हिंसा में मारे गए मुसलमान बाप बेटे को किसी तरह का मुआवजा देने के सवाल पर राज्य सरकार चुप है। छत्तीसगढ़ दैनिक के संपादक सुनील कुमार मुसलमान लाशों को अदृश्य बताते हैं।
प्रदेश में कांग्रेस ने, जो कि सत्तारूढ़ पार्टी है, आप जानते हैं यहाँ पर, वो ऐसा कोई भी काम करना नहीं चाहती कि उसकी इमेज हिंदू विरोधी की बने या मुस्लिम समर्थक की बने या अल्पसंख्यक समर्थक की बने। गाय, गोबर, गोमूत्र, गौठान, कौशल्या का मंदिर, रामचंद्र जी की माँ थी कौशल्या, राम वन गमन पथ, कांग्रेस पार्टी छत्तीसगढ़ में और कांग्रेस की सरकार दोनों ही अपने आप को बीजेपी से ज़्यादा बड़ा हिंदू, ज़्यादा हिंदुत्व वाली पार्टी साबित करने में लगे हुए हैं।
कांग्रेस प्रवक्ता सुशील आनंद शुक्ला इसके जवाब में कहते हैं,
पहले व्यक्ति की मृत्यु वहाँ पे लिंचिंग में हुई थी। दूसरे व्यक्ति की व्यक्ति की जो मृत्यु हुई थी उनके शव अज्ञात रूप में पाए गए थे। किसी भी प्रकार के दंगे के वहाँ पे निशान नहीं थे। हमारी सरकार अभी भी उसकी पड़ताल कर रही है। दंगे, दंगाई के रूप में उनकी मृत्यु हुई निश्चित तौर पर जैसा पहले वाले के साथ हुआ था वैसा दूसरे वाले के साथ में भी मुआवजा दिया जाएगा।
बेमेतरा से तकरीबन 400 किलोमीटर दूर है बस्तर, जहां साल 2008 तक बीजेपी के पास कुल 12 में से 11 सीटें हुआ करती थीं, जो पिछले राजकीय चुनाव में शून्य पर पहुंच गईं। हिंदुत्व संगठन इलाके में पिछले दिनों बेहद सक्रिय रहे हैं। ईसाई मत को मानने वाले सेमलाल के परिवार को दोहरा झटका लगा। पहले तो बेटे की संदिग्ध हालत में मौत, उसके बाद उसकी लाश के दफनाए जाने पर हंगामा। सेमलाल ने निजी कारणों से आत्महत्या कर ली थी। सेमलाल को गांव से 35 किलोमीटर दूर लाकर जगदलपुर के इस कब्रिस्तान में दफनाया गया। एर्राकोट जैसी घटना बस्तर के लगभग हर गांव, कस्बे और शहरों में दोहराई जा रही हैं।
इसमें पुलिस का किरदार यह है, जाती है, छावनी लगाती है और एक पक्षीय कार्रवाई करते हैं और उसके बाद फिर गांव वाले और हावी हो जाते हैं। ईसाई समुदाय के लोगों को सबसे पहले राशन पानी बंद कर देना, बाजार में जा, बाजार हाट में जा कर के बाजार हाट व्यवसाय करने नहीं देना, फिर उसके बाद जो पानी बोर से लेते हैं उस बोर में पानी लेने के लिए मना कर देना और घर धमकी देना कि घर तुड़वा देंगे।
कि पूर्ण रूप से गैर हिंदू, चाहे वो मुस्लिम हो या ईसाई हो, किसी भी प्रकार का व्यापारिक लेन देन नहीं करेंगे।
क्योंकि बस्तर का आदिवासी का माटी पुजारी बोल के कहा जाता है। अगर माटी पुजारी के साथ ही धर्मांतरण का अगर खेल होता है तो निश्चित रूप से आने वाले समय हिंदू संस्कृति को ये घातक होगा। इसी कारण से हम लोगों ने अभी पूर्ण जोर इसका विरोध करते हुए धर्म प्रसार के काम को और भी अत्यधिक बढ़ाया है। तो लगभग 700 से 800 परिवार है जिनको हम अभी तक घर वापसी करवाए हैं।
बस्तर में साल 2023 की शुरुआत ही हुई नारायणपुर कैथोलिक चर्च पर हमले की घटना से। जानकारों का मानना है कि छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव में हिंदुत्व एक बड़ा मुद्दा रहेगा। राज्य में बीजेपी और कांग्रेस दोनों अपने आप को बड़ा हिंदू हितैषी साबित करने की होड़ में हैं। आने वाले चुनाव को देखते हुए ये होड़ तेजी होती दिख रही है। फैसल मोहम्मद अली, बीबीसी, बीरनपुर गांव, बेमेतरा, छत्तीसगढ़।
रूस और यूक्रेन युद्ध के बीच लड़ाई से एक और इलाका खतरे में पड़ गया है और ये हैं उस तबाही की तस्वीरें। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, टूटे हुए बाँध से पानी तेजी से बढ़ रहा है। इससे खेरसोन इलाके में बाढ़ का खतरा बढ़ गया है और वहाँ से लोगों को महफूज जगहों पर ले जाया जा रहा है। ये बाँध इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि यूरोप के सबसे बड़े न्यूक्लियर पावर स्टेशन जपोर्जिया के लिए पानी की आपूर्ति इसी बाँध से होती है, जिस पर रूस का नियंत्रण है। इसीलिए संयुक्त राष्ट्र की परमाणु निगरानी संस्था आईएईए की हालात पर पैनी नजर है। यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की और उनके पश्चिमी समर्थकों ने इस हमले की कड़ी निंदा की है। और यूक्रेन का आरोप है कि रूस ने अपने कब्जे वाले इलाके में नीप्रो नदी पर बने अहम बाँध के हिस्से को धमाके से उड़ा दिया है। हालाँकि रूस ने इसमें अपना हाथ होने से इनकार किया है। ये भी जानते हैं कि ये जगह है कहाँ। काखोका हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट रूस के कब्जे वाले नोवा काखोका शहर में है और ये शहर दक्षिणी खैरसोन इलाके में है। और बीबीसी के यूक्रेन संवाददाता जेम्स वाटरहाउस इस बारे में और जानकारी दे रहे हैं।
It's hard
पानी कितना ज़्यादा है इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल है, जो नदी के रास्ते दक्षिण की ओर बहते हुए खेरसन के रिहायशी इलाकों में पहुँच सकता है और ये इलाका फ्रंट लाइन भी है। मुझे लगता है कि यूक्रेन के सैनिकों पर रूस अपनी नज़र बनाए हुए है। हो सकता है कि उन्हें इस बात का डर रहा हो कि यूक्रेन के सैनिक नीप्रो नदी को किसी तरह पार कर सकते हैं। शायद इसी वजह से उन्होंने बाँध को तोड़ा हो। हालाँकि हमें पक्के तौर पर नहीं पता कि बाँध को नुकसान किसने पहुँचाया है। रूस और यूक्रेन दोनों इसके लिए एक दूसरे को जिम्मेदार बता रहे हैं। राष्ट्रपति जेलेंस्की ने इसे चरमपंथी हरकत बताया है।
a terrorist act.
और लगभग एक साल से भी ज़्यादा वक्त से चल रही इस जंग का अंत फिलहाल नजर नहीं आ रहा है। रूस और यूक्रेन दोनों ही जंग में बढ़त का दावा करते रहते हैं। रूस यूक्रेन पर हमले को युद्ध की बजाय स्पेशल सैन्य ऑपरेशन कहता है और इसके लिए समर्थन जुटाने के लिए रूस ऑर्थोडॉक्स चर्च का सहारा ले रहा है। कैसे, देखिए बीबीसी रूसी सेवा के संवाददाता स्टीव रोजनबर्ग की इस रिपोर्ट में।
रूस की राजधानी मॉस्को में नजारा जंग के मैदान से बिल्कुल अलग है। क्राइस्ट द सेवियर नाम के इस चर्च में एक मास्टरपीस पेंटिंग लगाई गई है। होली ट्रिनिटी की इस पेंटिंग को रूस में बेशकीमती धरोहर माना जाता है, लेकिन यहाँ इसे लगाने से एक विवाद खड़ा हो गया है। ये पेंटिंग 600 साल पुरानी है और करीब 100 वर्षों से ये मॉस्को के त्रेत्याकोव गैलरी में रखी हुई थी, लेकिन हाल ही में रूस की सरकार ने इसे उस गैलरी से निकालकर चर्च में लगाने का आदेश दिया। जानकारों ने सरकार को ऐसा नहीं करने का मशवरा दिया था। उन्हें डर था कि इससे इस पेंटिंग को नुकसान पहुँच सकता है। लेव लिवशिट्स उन विशेषज्ञों में से एक हैं।
Но это было ये किसी का मनमाना फैसला है। गैलरी की रिस्टोरेशन काउंसिल पूरी तरह से इसके खिलाफ थी।
Именно сейчас
इस पेंटिंग को ऐसे वक्त में चर्च में लाया गया है जब हमारी पितृभूमि दुश्मन की एक बड़ी सेना का सामना कर रही है। ये यहाँ इसलिए लाई गई है ताकि हम भगवान से अपने देश की मदद की अपील कर सकें और राष्ट्रपति पुतिन के लिए प्रार्थना कर सकें।
просили его.
रूस के लिए ये अनिश्चितता का दौर है। यूक्रेन युद्ध में सब कुछ योजना के मुताबिक नहीं हो पा रहा है और अब यूक्रेन की तरफ से जवाबी कार्रवाई की बातें हो रही हैं और ऐसे अस्थिरता वाले माहौल में रूस अपने स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन और राष्ट्रपति पुतिन के लिए जन समर्थन हासिल करने के लिए ऑर्थोडॉक्स चर्च पर भरोसा कर रहा है। ये राष्ट्रपति पुतिन ने यूक्रेन में जंग लड़ रहे अपने कमांडरों को दिया।
He's really religious man.
Putin एक धार्मिक शख्स हैं, लेकिन इसका ईसाई धर्म या असली ईसाई मूल्यों से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि क्रूरता ईसाई मूल्यों का हिस्सा नहीं है। इस हिसाब से देखें तो पुतिन एक बेहद खास तरह के धर्म को मानते हैं।
मॉस्को में होली ट्रिनिटी के दर्शन के लिए कतार में खड़े लोग किसी चमत्कार की उम्मीद कर रहे हैं।
Сейчас очень трудное время для нашей страны.
वैलेंटीना कह रही हैं कि स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन मुश्किल में है, हम लोग जीत के लिए दुआ कर रहे हैं।
Специальная военная операция идет, и, естественно, мы молимся за то, чтобы пришла победа.
रूस का ऑर्थोडॉक्स चर्च यूक्रेन के खिलाफ युद्ध को होली वॉर साबित करना चाहता है ताकि रूसी नागरिकों को ये विश्वास हो जाए कि भगवान रूस के साथ है।
बालासोर रेल हादसे में मरने वालों की तादाद बढ़कर 288 हो गई है। जब ये दुर्घटना हुई तो सबसे पहले आसपास के लोग मदद के पहुँचे थे। उन्होंने घायलों को पानी दिया, मदद की, दवा पट्टी का जुगाड़ किया। इस हादसे को सबसे पहले अपनी आँखों से देखने वाले लोगों के दिलो दिमाग पर क्या गुजरा, देखिए बीबीसी संवाददाता विनीत खरे और कैमरा पर्सन शाद मदद की ये रिपोर्ट।
ଦବିଗଲା ନାଲୋ।
ଗାଡ଼ି ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ ହେଇଗଲା। ସେ ଗାଡ଼ି ସାଙ୍ଗରେ ସେ ଗାଡ଼ି ଉପରେ ଗାଡ଼ି ଦେଖିଲ ଟେକି ହେଇଛି କେରେ ପାହାଡ଼କୁ।
ହେ ଭଗବାନ, କେତେ ଲୋକ ଅଛନ୍ତି ଦେଖ ସେଠି।
ମାଲୋ
ଥିଲା ଲୋକ ନାହାନ୍ତି ଏଥର।
ଅଛନ୍ତି।
ଅଛନ୍ତି।
बदहवास सी आवाज तुलसी मलिक की है। एक तेज धमाका सुनने के चंद मिनटों के भीतर ही वो एक्सीडेंट की जगह पर पहुँच गई थीं। उनका घर पास के गाँव कमारीपुर में है।
हमने सब सवा सबसे पानी नहीं दिया, समस्त मना करा। पानी देने के बाद इसका सांस रूट अटकी जाएगा। हमने उसके माथा पर सिर पर पानी लगाया और उसको निकाल कर खेत में, पास में खेत है तो खेत में सोया, सब सोया दिया। खाना बनाया, उसको डॉक्टर आने पर उसको बुलाए कर तांकु ट्रीटमेंट किया, प्राथमिक ट्रीटमेंट किया।
लोगों के शरीर पर चोटें थीं, कई लोगों को तुरंत मेडिकल मदद की जरूरत थी। दवाओं की तलाश में वो सौभाग्य रंजन सारंगी की इस दवाई की दुकान पर पहुँचे जो रेल पटरी के ठीक बगल में है।
जब मैं लोगों को देखा पहले तो मैं समझ गया कि उनको ट्रानेक्सा का, ट्रानेक्सा इंजेक्शन का ज़रूरत था सर। को क्लटिंग करने में मदद करता है।
तो ट्रानेक्सा इंजेक्शन मेरे पास सिर्फ पाँच पीस था, ज़्यादा नहीं था। तो पहले मैं जब लोगों को देख लिया तो मैं फ़ोन कर लिया सोरो जहाँ पे मैं मेडिसिन सप्लाई करता हूँ, तो भाई मुझे इंजेक्शन चाहिए। उसके बाद मेडिसिन आ गया और बैंडेज वगैरह जो भी है मेरे पास दे देता हूँ।
पटरी के पास के गांव कमारीपुर के प्रताप सिंह राजमिस्त्री हैं। उनके सामने चुनौती थी कि बोगियों में फंसे लोगों को कैसे निकाला जाए, इसलिए उन्होंने बोरियों की मदद से स्ट्रेचर बनाया।
नहीं नहीं बहुत मैंने बहुत भारी था काम करना। जो आदमी में गिरा मरा था तो उसके ऊपर भी हम पाँव रख कर और दूसरे आदमी को निकाला।
यात्रियों के उस दर्द को इन आंखों ने भी देखा और महसूस किया और अपनी तकलीफों, सुरक्षा से ज्यादा मदद की गुहार लगा रहे यात्रियों के बारे में सोचा।
और दर्द की दास्तान के साथ मददगारों की भी कई कहानियां हैं। और कार्यक्रम आपको कैसा लगा ये बताने के लिए आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं एट बीबीसी Sarika पर। BBC Duniya में फिलहाल इतना ही।